हैलो दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel में स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स यानी भौतिक विज्ञान के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। इससे पहले मैं आपको कुछ बता देता हूं, जैसे कि आपका कल Mathematics का पेपर था, यानी आपका 4 अप्रैल को Mathematics का जो पेपर था, ठीक है, उसमें से मेरा जो जितने मैंने मैथ्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए वो कितने आए। आप जितनी भी मैंने 4 या 5 वीडियो Mathematics की बनाई थी और मैंने बुक पे बुक को बुक को लेकर मैं साथ में बैठा था, मैंने निशान लगवाए थे, ठीक है ना, तो उसमें से कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए मैं खुद एनालिसिस करके बताऊं। ये जितने मैंने आपको इंपॉर्टेंट 4 मार्क्स के और 6 मार्क्स के मैंने क्वेश्चन बताए वो सभी आपको एग्जाम में दिखाई दिए होंगे जिसने अच्छे से वीडियो देखी होगी। और ये आपकी गलती है कि आपने, क्योंकि Mathematics कोई भी सब्जेक्ट हो क्लास ट्वेल्थ का, क्योंकि क्लास ट्वेल्थ एक स्टैंडर्ड क्लास होती है, उसके बाद बच्चा अपने आप ही खुद कर लेता है, चाहे वो कोई भी आगे की क्लास ग्रेजुएशन या हायर ग्रेजुएशन में, ठीक है ना। अब मैं आपको जो बात बताने वाला हूं ध्यान से सुनना जरा ध्यान से, ठीक है। उसमें बात यह है कि बच्चों के मैसेज आ रहे हैं कि आपका पहले पढ़ा हुआ नहीं आया, आप तो गए। इस तरह के कमेंट कौन सुनेगा? अच्छा, मैं आपके लिए इतना दुख हो रहा है मेरे को, मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं, इतने क्वेश्चन आपको आपको खुद प्रिंटिंग करके, खुद लाकर, लिख कर, खुद हाथों से वो चीजें मैं आपको दे रहा हूं, क्या वो आपको अच्छा लगेगा कि आप बोलोगे कि तू तो गया? एक टीचर के लिए यही रिस्पेक्ट होती है क्या? मुझको आप बताओ, एक टीचर के लिए यही रिस्पेक्ट होती है क्या? मैं वेल एजुकेटेड टीचर हूं, Mathematics Mathematics से गेट क्वालिफाइड है, गोल्ड मेडलिस्ट हूं, फिर भी आप मतलब हद होती है बच्चों की, मन करता है कि चैनल को आज ही बंद कर दूं। एक uttarakhand के लिए मैं इस चैनल को मैंने बनाया, मैं बच्चों के मैसेज देखता हूं। मैं आपको बता दूं, जब मैं बायोलॉजी का आपके आपने बायोलॉजी के पेपर के बारे में मेरे को बोला कि सर बायोलॉजी का पेपर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाओ, मैं पौड़ी गढ़वाल के लिए पौड़ी गढ़वाल में गया टीचर के पास में, जानने वाले में जानने वाले की, वहां से मैं उस पेपर को लेकर आया, उसी पेपर को लेकर आया, मैंने आपको क्वेश्चन वो पेपर बताए। फिर भी आप मतलब मैं इतनी दूर से इतनी मेहनत कर रहा हूं आप लोगों के लिए, कम से कम आपको भी तो थोड़ा बुक पूरे पूरे साल आप पता नहीं क्या करते हो, मेरी समझ में नहीं आता। पढ़ने वाले बच्चे हो फिर भी इतनी आदतें बेकार है आप लोगों की कि आप पढ़ते पर पढ़ाई पर ध्यान नहीं देते हो। जब एग्जाम के टाइम आता है तब बोलते हो कि important question, important question, important question, और हम जैसे लोग इतने इंपॉर्टेंट, इतनी मेहनत करके आप लोगों के लिए ये चीज लाते हैं और आप फिर भी भयंकर ऐसी ऐसी बात बोलते हो कि तू तो गया। इस तरह के कमेंट कि तेरे तेरे पढ़ाई से तो कुछ भी नहीं आया। एक बात बताओ, आपको भी तो कुछ बेसिक टूल्स पता होने चाहिए, जो बेसिक टूल्स हम अपनाते हैं वो भी तो आपको जानने जरूरी है। आपने Mathematics की पढ़ाई अच्छे से की, मैं तो कहता नहीं अच्छे से की, जब आप हमारे जैसे टीचर के साथ पढ़ते तब मैं बोलता कि हाँ आपने Mathematics की तैयारी अच्छे से की, क्योंकि Mathematics में अब वो वो ट्रेंड नहीं चल रहा है जो पहले ट्रेंड चला था। मैंने पहले से ही आपको बोल दिया था कि थर्टी और फोर्टी परसेंट प्रीवियस ईयर के Question पेपर आएंगे। ये वाली बात मैंने सभी बच्चों को बोली थी मैसेज में जिसने मेरे से पूछा था, ठीक है ना। सिक्स मार्क्स से क्वेश्चन, शत्रु का अपाचे हेलीकॉप्टर, एक x square upon a square cos square x plus b square sine x, जितने भी मैंने फोर और सिक्स मार्क्स से क्वेश्चन बताए थे वो सभी वहां पर दिखाई दिए थे। फिर भी आप लोग, मतलब हद होती है आप लोगों की। आप लोगों के लिए मैं मेहनत कर रहा हूं, आपको मेरा साथ देना चाहिए कि सर आप मेहन-, आप मेहनत कीजिए, हम आपके साथ में हैं। बट ये ऐसे मैसेज जो मुझको व्हाट्सएप इस पर जो आप, हाँ ये YouTube चैनल है इस पर देखने को मिलते हैं, तू तो गया अग-, वगैरह वगैरह, ऐसे बिल्कुल गंदे मैसेज मेरे को पसंद नहीं है। यदि आप हमारे चैनल से अभी अनसब्सक्राइब होना चाहते हो तो अनसब्सक्राइब कर दो। मुझको ऐसे बच्चों की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है जो एक टीचर की रिस्पेक्ट ना करें। ऐसे रिस्पेक्ट करने की क्या फायदा, बताओ क्या फायदा। मैं सुबह से, सुबह से आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन physics के इंपॉर्टेंट सर्च कर रहा हूं और मैंने इतनी वीडियो इंपॉर्टेंट की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की डाली हुई है, आप उनको भी अच्छे से कर लोगे ना। एक क्वेश्चन देख कर करना, एक क्वेश्चन देख कर करना और उससे क्वेश्चन में से आंसर निकालना, वो अलग बात होती है। क्या वही क्वेश्चन जो मैं बता रहा हूं क्या वही एग्जाम में आ जाएंगे? नहीं, वो नहीं आएंगे एग्जाम में। लेकिन आपको उनसे जब उनके आंसर आप निकालोगे उनसे कई क्वेश्चन ऑटोमेटिक ही निकल आएंगे, जिससे आपको हेल्प मिलेगी। लेकिन आप हो कि अपने आप को पता नहीं क्या समझ रहे हो। अभी तक तो आपने कुछ भी नहीं किया, ट्वेल्थ पास भी नहीं किया अब तक तो आपने। खैर वो आपकी बात है कि आप अपने टीचर की कितनी रिस्पेक्ट करते हो, ठीक है ना, वो अलग बात है। लेकिन आप अच्छे से पढ़िए, पहले चैप्टर से बेसिक टूल को अपनाइए, एक एक मार्क्स से क्वेश्चन पढ़िए, टू टू मार्क्स से क्वेश्चन पढ़िए, अच्छे से डेरिवेशन लगाइए, अच्छे से करिए। लेकिन ऐसे गलत मैसेज बिल्कुल ना करिए। मैं अनब्लॉक करूंगा और जिसको अनसब्सक्राइब करना है वो अभी अन-, अनसब्सक्राइब कर दो। चलो आइए देखते हैं मॉडल पेपर भौतिक विज्ञान प्रश्न पत्र है। और बच्चे जो इंग्लिश में बोल रहे हैं, ठीक है ना, वो टेलीग्राम से जुड़िए और उनको मैं सभी के सभी जितने भी क्वेश्चन है वो इंग्लिश में रिपीट कर कर बताऊंगा, ठीक है ना। यहां पर भी मैं कोशिश करता हूं इंग्लिश में रिपीट करने की, बस आपको ध्यान रखना, ठीक है। यहां पर पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से धारिता का मात्रक कौन सा है, यानी इनमें से हमको यूनिट बतानी है कैपेसिटेंस की, ठीक है। तो वो कूलाम, एम्पियर, वोल्ट, कूलाम पर वोल्ट। पचास ओम प्रतिरोध के धात्विक तार को खींचकर उसकी लंबाई दोगुनी कर देते हैं, इसका नया प्रतिरोध है।
यानी 50 ओम का एक रेजिस्टेंस है, उसके मेटेलिक वायर को यदि हम खींच ले तो उसकी लेंथ कितनी हो जाती है, ट्वाइस हो जाती है, तो उसका न्यू रेजिस्टेंस कितना है। तो चार ऑप्शन आपके सामने है। हेनरी पर मीटर, इनमें से चार ऑप्शन में से बताना है, ठीक है। फिर मैं दोबारा बोल रहा हूं, जितने भी इंग्लिश के बच्चे हैं वो एक बार टेलीग्राम चैनल से जुड़े। Telegram channel NCERT aim point है, ठीक है ना, वहां पर मैं सभी इंग्लिश वाले जो इंपोर्टेंट क्वेश्चन है वहां पर मैं सेंड कर दूंगा, आज ही आप जुड़ जाना, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है, आप देख सकते हो स्क्रीन पर, आप पढ़ लेना, और ये very very most important question है, ठीक है। इसमें से जो क्वेश्चन अलग भी है वो भी मैं आपको बताने वाला हूं, आपको क्या क्या करना है, बशर्ते मैंने पहली वीडियो में सभी कुछ बता दिया है, तो आप इन क्वेश्चनों को अच्छे से कर लेना। बस यहाँ पर थोड़ा ये दिया हुआ है ना, चुंबकीय फ्लक्स से आप क्या समझते हैं, यानी मैग्नेटिक जो फ्लक्स है उससे आप क्या समझते हैं, यहां पर कर लेना। यह किन किन कारकों पर, किन किन कारकों पर यानी किन किन फैक्टरों पर निर्भर करता है, किन किन कारकों पर निर्भर, कारकों पर यानी फैक्टरों पर निर्भर करता है, निर्भर करता है। ये पूरा क्वेश्चन लिख लेना आप, ठीक है। आगे ऐसे ही क्वेश्चन दिया गया है कि ऐसी दो भौतिक घटनाओं का, मैं ये नहीं कह रहा कि यहीं से ही क्वेश्चन आएंगे, लेकिन इन्हीं क्वेश्चन से क्वेश्चन बनकर आएंगे, ये मेरी गारंटेड है, क्योंकि मैं नौ दस साल से मुझको एक्सपीरियंस है। ऐसे दो भौतिक घटनाओं का उल्लेख कीजिए जो प्रकाश की तरंग प्रकृति की पुष्टि करते हैं। किसी धातु के कार्यफलन 3.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, धातु के लिए दहलीय आवर्ती गणना कीजिए। एक सीधे लंबे तार से, या आप पढ़ सकते हो, आप देख लेना। खंड सह, इसमें भी काफी क्वेश्चन दिए गए हैं, आप एक बार देख लेना, ठीक है। अर्धचालक क्या होते हैं ये सभी आप अच्छे से करके जाना। किसी एक अर्धचालक का नाम लिखे। एलईडी का पूरा नाम लाइट इमिटिंग डायोड, तो इसका बारे में ध्यान रखना, ठीक है। धातुओं में इलेक्ट्रॉनों के अनियमित मुक्त वेग और उनके अनुगमन वेग में क्या अंतर है। आठ ओम के मोटे तार को खींचकर इसकी लंबाई दो गुनी कर दी जाए, तार के नए प्रतिरोध की गणना। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट होते हैं इस तरह के क्वेश्चन, ठीक है। आगे हम चलते हैं नेक्स्ट पर। आगे जो है ये क्वेश्चन है, किसी विद्युत द्विध्रुव को एक समान विद्युत क्षेत्र में संतुलन की स्थिति से आप देख सकते हो स्क्रीन पर, ठीक है ना, काफी क्वेश्चन है, इनको आप कर सकते हो, ठीक है। बामर श्रेणी की द्वितीय रेखा की तरंग दैर्ध्य इतनी है तो ज्ञात कीजिए रिडबर्ग नियतांक, है ना। बामर श्रेणी की प्रथम रे-, रेखा की तरंग दैर्ध्य। फोटोडायोड प्रकाश संसूचक के रूप में कार्य करता है, इस कथन की पुष्टि कीजिए। पीएन संधि डायोड, पीएन संधि डायोड दिखाई दे रहा होगा आपको। पीएन संधि डायोड के लिए अग्रदिशिक परिपथ या अग्र अभिनति परिपथ आरेख बनाइए। सिद्ध कीजिए कि गॉस की परिमेय अनंत लंबाई के लोरेंज बल के आधार पर विद्युत चुंबकीय प्रेरण की व्याख्या। तो ये सभी क्वेश्चन आप अच्छे तरीके से कर लेना, क्योंकि very very most important question है, ठीक है। और बाकी जितनी भी मैंने वीडियो दी है उस वीडियो में आप अच्छे से कवर, कवर करके जाना, ठीक है। आगे देख लेते हैं और क्वेश्चन।
तो ये नेक्स्ट जो मॉडल पेपर है, ये नेक्स्ट मॉडल पेपर है आपका, ठीक है। सेकंड मैं आपको बता चुका हूँ, सेकंड पर मैं बात करने वाला हूँ। देखो ये सेकंड मॉडल पेपर है आपका भौतिक विज्ञान का। तो इसमें देख सकते हो आप 10 माइक्रोफैराड धारिता वाले संधारित्र को 10 वोल्ट तक आवेशित करने पर उसमें संचित ऊर्जा। तो ये सभी क्वेश्चन आप देख सकते हो, ठीक है। Very very most important question है। यहाँ पर भी देखो चुंबकीय फ्लक्स से आप क्या समझते हैं, रिपीट हुआ हुआ क्वेश्चन है। इसके बाद खंड स में ये सभी क्वेश्चन आप देख सकते हो। क्यूरी की परिभाषा, शुद्ध चालक में जब कोई अपद्रव्य मिलाया जाता है तो क्या होता है, पी प्रकार का चालक। अब इतना टाइम नहीं है कि मैं इनके आंसर बताऊं, बट आप आंसर सर्च कर सकते हो, आपके नोट्स में सभी आंसर मिल जाएंगे, ठीक है। खंड द में आप देख सकते हैं सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। प्रकाश विद्युत प्रभाव के नियम की व्याख्या के नियम लिखिए, कार्यफलन देहली आवर्ती की व्याख्या कीजिए। आगे हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये हमने बात कर लिया इसके बारे में, आगे देख लेते हैं ये यहाँ से, ठीक है। ये हाइड्रोजन परमाणु के आणविक कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, ये प्रकाश के अपवर्तन से आप क्या समझते हैं इसके नियम, स्थिर वैद्युतिकी में गॉस के नियम का उल्लेख कीजिए। गॉस की प्रमेय की सहायता से दो बिंदु आवेशों के बीच कार्य करने वाले बल के लिए धारावाही लंबी परिनालिका के स्वप्रेरकता का सूत्र, चौक कुंडली का कार्य सिद्धांत, एकल स्लिट के विवर्तन प्रतिरूप में केंद्रीय फ्रिंज की कोणीय चौड़ाई, आंख का दूरदृष्टि दोष, रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल, ऊर्जा बैंड के आधार पर चालक अचालक और चालकों में अंतर। तो ये सभी क्वेश्चन आप आसानी से कर सकते हो। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट मॉडल पेपर की, ठीक है। तो मॉडल पेपर थर्ड पर बात कर लेते हैं हम। इक्वल टू जीरो तीव्रता वाले विद्युत क्षेत्र में विभव वी का दूरी पर आर के साथ परिवर्तन, ये सभी आप देख सकते हो, ठीक है। ये सभी question very very most important है, तो आप इन सभी क्वेश्चनों को करके जाना, और बशर्ते जितने भी मैंने क्वेश्चन बताए हुए वो भी आप साथ साथ क्वेश्चन करके जाना, ठीक है। जितने भी मैंने मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो बताई हुई है, भंवर धाराएं, कुलाम के नियम, ठीक है ना, संधि डायोड में विभव प्राचीर से क्या तात्पर्य है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है न्यूमेरिकल। आगे अपवाह वेग की परिभाषा, अपवाह वेग एवं विद्युत धारा में संबंध, ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसी नाभिक की द्रव्यमान क्षति क्या है, इसके, इससे बंधन ऊर्जा कैसे प्राप्त की जा सकती है, ये वाला क्वेश्चन आप मत करना, ठीक है। लोरेंज बल के आधार पर विद्युत चुंबकीय प्रेरण की व्याख्या, परस्पर संपर्क में रखे दो पतले लेंसों के संयोजन की फोकस दूरी, आइंस्टीन के प्रकाश विद्युत समीकरण का निगमन, डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य का सूत्र, इसके प्रतीक, हाइड्रोजन परमाणु के लिए बोर की परिकल्पना, एन प्रकार का चालक क्या है, इसकी रचना कीजिए, ठीक है। आगे ये क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूँ, ये वाले क्वेश्चन, ठीक है। आगे हम और बात कर लेते हैं।
इसके बाद विद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति, अक्षीय स्थिति, अनुप्रस्थ स्थिति में गौस के नियम का प्रयोग करते हुए असीमित यानी अनंत विस्तार वाले विद्युत चुंबकीय पेन में लेंज का नियम या किस प्रकार किस संरक्षण के नियम पर आधारित है, ट्रांसफार्मर की रचना, कार्यविधि का वर्णन, इसमें पटिल लोहे क्रोड का क्या महत्व, हाइगेन के द्वितीय तरंगिकाओं के सिद्धांत की विवेचना कीजिए, पूर्णांतिक परावर्तन से क्या समझते हैं, इसकी आवश्यक शर्तें, किसी संधि डायोड के अग्र अभिनति, उत्क्रम अभिनति की अवस्थाओं में धारा प्रवाह की व्याख्या, अन्योन्य प्रेरकत्व की परिभाषा दीजिए, दो समाक्ष प्रणालिकाओं के बीच अन्योन्य प्रेरकत्व का व्यंजक, और ये आगे लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो आप इन सभी क्वेश्चनों को अच्छे से तैयार कर लेना और जो बात मैंने बोली है, ठीक है ना, उस पर जरा ध्यान देना। देखो कमेंट गलती गलती करोगे, गलत करोगे तो देखो मैं ब्लॉक करूंगा। यदि आप अनसब्सक्राइब करना चाहते हो चैनल को अनसब्सक्राइब कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। तो इसमें से आपको जो मैं आपको एक्स्ट्रा बताने वाला हूँ, जो धारिता वाले क्वेश्चन है वो डायग्राम वाले, वो आप तैयार करके जाना। एक क्वेश्चन आने के अब की बार चांस है, सी वन सी टू इस तरह के क्वेश्चन। तो श्रेणी क्रम में और समांतर क्रम में इस तरह के क्वेश्चन आप सोल्व करके जाना। यदि जिस बच्चे से नहीं आते एक वीडियो में बना दूंगा। बाकी मैंने <clears throat> ऑप्टिक्स से ऊपर ऊपर सभी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन के न्यूमेरिकल की वीडियो बनाई हुई है, आप चैनल में जाकर देख सकते हो। तो फ्रेंड्स यदि ये क्वेश्चन आपको अच्छे लगे हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिए। और आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।